आप एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करके देखना, करेले को पीसेस में काट के अपने नंगे पैरों के नीचे रोंद कर देखना, कई देर तक पैरों से रोंदना उसको। जब आप कई देर रोंदोगे तो उसका जो खराश है आपको जीभ के ऊपर फील होनी स्टार्ट हो जाएगी। इसका मतलब क्या है कि जब हम जो चीज अपने पैरों नीचे रोंदी जा रही है वो धीरे धीरे पैरों के थ्रू हमारे शरीर के अंदर एंटर करती है और हमारे इस खोपड़े तक पहुंच जाती है, तभी तो आपको आपका मुंह खारा हो जाएगा। मतलब अब इस चीज को बाकी जगह भी लगा कर देखो, अगर हम नंगे पैर कहीं भी जाते हैं, जहां पर भी हमारे पैर रखे जा रहे हैं, वो सब चीजें हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर रही है। तो इसलिए ध्यान रखो, जब भी आप नंगे पैर कहाँ चल रहे हो, उस जगह, वो जगह साफ सुथरी होनी चाहिए। ठीक है, धरती माता पर नंगे पैर चलना चाहिए, लेकिन अगर गंदगी है तो वहां पर बिल्कुल ना चले। कुछ लेडीज क्या कर रही होती है, कपड़े धो रही है तो कपड़ों को पैरों से रोंद रही है, तो जो सर्फ का पानी है वो भी आपके अंदर एंटर कर रहा है बॉडी के अंदर। या बच्चे नंगे पैर गलियों में घूम रहे हैं, अगर गली साफ सुथरी है, मिट्टी अच्छी है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसका आपको फायदा मिलेगा, मिट्टी के जो अच्छी चीजें हैं वो बॉडी के अंदर एंटर करेगी। लेकिन अगर सड़क गंदी है, गोबर पड़ा है, गंदगी पड़ी है और वहां बच्चा नंगे पैर घूम रहा है तो उसका नुकसान ही होगा, दिमाग में भूसा ही भरेगा उसके। तो इसीलिए हमेशा ध्यान रखो, नंगे पैर आपके कहाँ रखे जा रहे हैं, वो जगह साफ सुथरी या अच्छी होनी चाहिए।